आज की बात में हमारे साथ मोजूद है सुनील पांडे सर राजनितिक विश्यसत आज हम लोग बात कर रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी राजसन में क्या कर रही है जो कॉंग्रेस के नित्रित है सचीन पाइलट के साथ क्या इमंदारी नहीं बरत रही है सचीन पाइलट के साथ क् कमजोड करने का प्यास कर रहे हैं और राहूल गांदी लगतार बारत जोड़ों जात्रा में सचीन को साथ लेकर चल रहे हैं लेकिन इसका कुई असर गलोट पे नहीं हो रहे हैं और फाइनली ऑसो गलोट कुर्सी छोड़ने को तैयार नहीं है कॉंग्रेस को नजीक सा समझने वाले राजिवे सेक्स निल पांडे सर आप क्या कहेंगे कॉंग्रेस नित्रुक्त को सर कि क्या वहाँ फिर पंजाब की पुनरिविर्थी तो नहीं हो जाएगी देखिए मामला ऐसा है कि ये इसी साल नौ राजियों में चुनाव है जिसमें तीन सत्ता में कॉंग्रेस है लेकिन कॉंग्रेस दूसरे पार्टियों से ज़्यादा भीतर घात से परशान है आप राजस्थान की बात कर रहे हैं राजस्थान भीतर घात से नहीं सामने सामने गप हो रहा है मुखमंत्री हों या उनके साथ जो उलज रहे हैं युवा नेतार उनकी बात हो ये लगतार जिस समय से सरकार का गठन हुआ है उसी समय से लड़ाई आ रही है और लड़ाई का निराकन कहा होता है दिल्ली जाकर अब दिल्ली में प्रियंका गांधी हो या राहूल गांधी हो यह लगातार चाहते हैं कि युआ ने तृत को आगे लाया जाए साथ में कॉंग्रेस यात्रा में वो चल भी रहे हैं लेकिन है क्या कि मुख मंत्री के खिलाप खुले आम तोर पर कोई निर्ने लोग नहीं ले पा रहा है वो सिंधिया लगातार वर्षों तक इस प्रयास में उनको नित्रुत में सामने लाया जाए मुख रूप से उनकी भूमिका हो राजिप की राजनीती में लेकिन ऐसा नहीं हो सका नतीजा क्या हुआ कॉंग्रेस छोड़कर चले गए तो इसे कई जैसे जी ट्वेंटी टू की बात आती है कई ऐसे मुद्धे हैं जो कॉंग्रेस में लगातार उठते रहे हैं नवीनी करन को लेकर बदलाव को लेकर और सबसे बड़ी बात जो यह सुप्रिम फैमिली पार्टी जो बन चुकी है कॉंग्रेस इससे बाहर आने के लिए लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है बिली के बि रमु का स्मीर में चुनाओ लड़ सकते हैं तो इस तरह से रिवाईवल की तो जयूरत है एक एंटेनी दो हजर चौदा के बाद ही इस बात को रख चुके है कि वो तुष्टी करन की निती पर कॉंग्रेस को पुनर समिक्षा की जयूरत है आपका इमें एंटी हिंदू होते भी नहीं कर पा रहा है पहले हम तुष्टी करन की बात कर रहे थे मुस्लिमों का या कोई दूसरे अलपसंख्य क्यों का लेकिन वो अब इस्थिती बदल गई है तो यह पूरा उथा पठक जो है ऐसा नहीं है कि बीजेपी को नहीं रोका जा सकता है लेकिन आपके पास एक बढ़ियां नित्रित हो जो काईदे से फेवर की राज़िती नहीं करता हो आपस में बलकि प्रतिभा के मेरिट की राज़िती करता हो तब ही जाके कॉंग्रेस में भी रिभाईवल संभव है सचीन पाइलट जी जब चुना हुआ था परदे सद्यक्ष थे डिप्टी सीम रहे उन्होंने इस्तिपा किया कॉंग्रेस ने उनको समझाया था कि आपको मंतरी बनेंगे सचीन पाइलट जी के बारे में सर आप क्या सोचते है और सचीन पाइलट जी को आखिर क्या करना चाहिए सर लेकिन अब वही बात है आपको एक और अंदुरूनी बात है जानना चाहिए कि कॉंग्रेस या कोई भी पाटी फंड पर चलती है और फंडिंग में गहलोत का कोई जोड नहीं है गहलोत फंडिंग में मददगार है सचीन पाइलट पर उनका ये जोबर है इस मामले को लेकर ल लेकिन ऐसे भी संसदिय राजी थी का तो उनका भी हो गया है इसे कॉंग्रेस के सुप्रीमों से ये कहना मुस्किल है ये दो रह नहीं है कि सोनिया के इतर दोनों भाई वहन अलग विचार रखते हैं सचीन को लेकर सोनिया हो सकती है कि गहलोत को चाहती हो या गहलोत के पर में हो लेकिन दोनों भाई वहन सचीन के लिए साथ खड़े हैं लेकिन देखा नहीं जा रहा है इस सिती है कि प्रदेश शोकर सचीन ज्यादा समय दिल्ली में बिटाते हैं या राहुल के साथ इन दिनों यात्रा में जूटे हो गया अगर मुक्रमंत्री का फेश चुना यह यहां जतिन प्रसाद ने छोड़ा यह सब एक ग्रूप के हैं तो ऐसा माना जा रहा है था कि उसी समय ऐसा निर्णे होगा ऐसा नहीं हुआ लेकिन 2023 में कुछ निर्णायक चीज़ें देखने को मिल सकती है जिस तरह से सचीन के साथ कॉंग्रेस कर रही है पंजाब के पॉलिटिकली बहुत बेनिफिटेड नहीं हुए कॉंग्रेस चोड़ने के बाद लेकिन कैप्टन की हैसियत गहलोत से बड़ी हैसियत थी हैसियत है आज भी तो दोनों की तुनला नहीं की जा सकती है लेकिन हां गहलोत तो अपने रास्ते पे रहेंगे सचीन पाइलट का र जुदा कर ले हमारी सर्जोगी संदी के साथ कोसलें दहर नई दिल्ली शे